क्या आपके भी मेमरी काड करप्ट हो चुके हैं या आपकी भी USB फर्मेट नहीं हो रही आप फर्मेट करते हैं और वो फर्मेट नहीं होती तो इस वीडियो में आपके तमाम प्रावलम का सुलूशन आपको मिल जाएगा वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा असलाम लेकुम फ्रेंड्स मैं हुआफिज मुम्माद इक्राम और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल टेक्निकल इनफर्मेशन लैब मैं आपको अपने चैनल में खुश्यामदीद कहता हूँ आज की हमारी वीडियो का टापिक है कि आप किस तरह अपने क्रॉप्टेड मैमरी कार्ड जो आपके फार्मेट नहीं हो रहे आपने फार्मेट करते हैं वो फार्मेट नहीं होते या यूएसबी जिन्हें आप फार्मेट करते हैं और वो फार्मेट नहीं होती बास प्रावलम यह होती है कि आप उनके अंदर कापी पेस्ट नहीं कर सकते कापी USB के अंदर शॉर्ट कट बन जाते हैं तो अगर आपको इन प्रॉब्लम का सामना है तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा तो और आप बिना वक्त को जाया किये बढ़ते हैं अपनी टॉपिक की जाने और चलते हैं केम्प्यूटर की स्क्रीन पर और सीखते हैं कि किस तरह आप अपने करफटड मैम्री कार्ड को ठीक कर सकते हैं तो सबस्क ReeseIES पहले से पहले आपने वह वाली USB जो किक फारमीट नहीं हो रही तो friendrainz मैं अपने USB को plugin करता हूँ तो finally मैंने जो है वह अपने USB को plug-in कर दिया है on a PC के अंदर तो friend मेरी USB है वो computer में show हो चूकी है आपने यहां पर सर्च बार के उपर आना है सर्च बार के उपर आने के बाद यहां पर आपने टाइप करना है command prompt तो जैसे ही आप Command Prompt टाइप करेंगे तो आपके सामने ये Command Prompt जो है वो शो हो जाएगी आपने यहां पर इसे Run As Administrator के थुरू इसे Open कर लेने है Open करने के बाद यहां पर आपने जो है Command टाइप करनी है Command क्या टाइप करनी है यहां पर आपने टाइप करने है Disk Part Space के बगेर आपने टाइप करना है आपको जो Command है वो स्क्रीन के ओपर शो हो जाएगी जैसे ही आपने Command Type की आपने इसके बाद Enter प्रेस करना है Enter प्रेस करने के बाद आपने दूसरी Command देनी है एंटर करने के बाद आपके सामने जो है वो केंप्यूटर के अंदर जितनी भी आपकी डिस्कें लगी हुई है वो आपके सामने शो हो जाएंगी और उसके बाद आपने यहां से जो है वो अपनी जो डिस्क है उसे सिलेक्ट करना है जो मेरी 30GB की USB लगी है तो मैंने अपने य पेस्ट लाजवी देनीए और शके बाद फिर आपने एंटर कर देना है एंटर करें के बाद आपकी जो डिसक हो सिलेक्ट हो चुकिए और अब भी आपने फिर से कमांड देनी है यहांप़र आपने टाइप करने है लिस्ट ल-ाइ-स आपके अंदर जितनी भी partition बनी होगी वो आपके सामने शो हो जाएंगी तो अभी आपने यहां से वह वाली partition select करनी है जो के आपकी फारमेट नहीं होती है जो इसके अंदर virus है अब इने फिर झे एक command देनी है आपने वो command क्या देनी है यहाँ पर आपने मुस्म वालियम को सबसे पहले select करना है तो select करने के लिए आपको पता है कि आपको कौन वालियम 7 आपको जो मेरा वालियम है वो 7 नमभर पर है तो नप्र से मैंने जो है फिर से enter करना है तो आपको जो volume है वो select हो जाएगा और उसके बाद आपने से करना है format format करने के लिए आपको फिर से command देना पड़ेगी आपने यहां पर type करना है format format उसके बाद space उसके बाद फिर आपने fs equal equal का sign डालने के बाद ntfs याद रहे fs और equal और ntfs के दरमयान आपने कोई space नहीं देनी यह भी command आपको screen के वोपर शोर ही है तो अभी आपने इसके बाद जैसे आप enter प्रेस करेंगे तो आपका memory card है वो format होना start हो जाएगा friends यह थोड़ा सा time जरूर लगाएगा लेकिन आपका memory card जो है वो फुली तोर पर clean हो जाएगा एक दम हटा कटा सहत मंद हो जाएगा बेमारी से सहत याव हो जाएगा तो आपके memory card के अंदर virus है वो भी clean हो जाएगा अगर आपके memory card के अंदर या USB के अंदर shortcut बन जाता है वो भी clean हो जाएगे इस command के थुरू अगर आप अपने memory card या USB को फर्मेट करते है तो और इसके इलावा आपके जो copy paste नहीं होता वो भी आपकी जो memory card या USB वो भी इस command के थुरू आपके ठीक हो जाएगे इसके इलावा अगर आपके जो corrupted memory card है आ आप उनके उबर practice कर सकते हैं friends अगर memory card को software का मसला हो तो वो तो इस command से ठीक हो जाएगे लेकिन अगर आपके memory card को hardware का मसला है आपके memory card या USB hardware के through corrupted है या खराब है तो वो इस command के थुरू ठीक नहीं होंगे मैं फिर से आपको बता रहा हूं बात में comments करके मुझे ये ना करेंगा कि सार मेरा जो memory card है मैंने command same to same बिल्कुल सही टाइप किया है और मेरा memory card ठीक नहीं हो रहा तो वो आपके जो memory card है उसे को जो hardware का मसला है अगर आप hardware का मसला ठीक करना सिखना चाहते हैं तो मेरी इस video को 1000 लाइक और मेरे चैनल को subscribe करना ना भूलिएगा मेरे से contact करना चाहते हैं बाद मेरे जो viewer हैं वो कहते हैं कि सार अपना number देंगा हमने आपसे बात करनी है या help लेनी है आपसे कुछ पूछना है तो आप जो है आपको description के अंदर group का link मिल जाएगा telegram के group का भी link मिल जाएगा और whatsapp के group का link भी मिल जाएगा आपने जो दोनों में से जो भी फिर भी इस command के through भी आपके memory card जो corrupted memory card है वो ठीक नहीं हो रहे तो आप मुझे comments करके बताएं कि आपके memory card को क्या issue आ रहा है क्या problem आ रही है तो मैं आपको उसके उपर भी एक और वीडियो जरूर बनाऊंगा अगर आप comments करेंगे तो मैं जरूर वीडियो बनाऊंगा और आ अपने corrupted memory card या USB के इस तरह जिसे recover कर सकते हैं और अगर हां अगर आप memory card का data या mobile के internal memory card data recover करना सीखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और मुझे support करें अगर आप देख सकते हैं जो मेरा corrupted memory card था वह बिल्कुल ठीक हो चुका है तो friends आप देख सकते ह हैं कि मेरे ये USB है वह भी बिल्कुल ठीक हो चुकी है जो मेरी के पहले के correct हो चुकी थी तो आपके सामें है मेरे USB है वह भी बिल्कुल open है और उसके अंदर आपको कोई चीज दिखने को नजर ने और वह बिल्कुल smoothly जो है मैं अभी आपको open करके दिखाता हूं उसके अंद अभी कोई भी problem नहीं है तो आप देख सकते हैं यहां पर आप इसे copy paste भी कर सकते हैं मैं आपको एक जो है वो कापी करके भी दिखाता हूं यहां पर आपने करना गया मैं आपको ने आपको मैंने यह कापी करके दिखा देता हूं यह अब आप एजी ली जो अपनी USB या MMB काड़ आप उसे यूज कर सकते हैं तो प्रैंट्स उमीद करता हूं कि हमको यह मेरी वीडियो बहुत पसंद आ अगया होगा कि आपने किस तरह अपने क्रॉप्टेड मेमरी कार्ड या USB को आपने रिपेर करना है तो प्रैंट्स आज का हमारा क्वेस्चन है कि पहला एलेक्ट्रोनिक केम्प्यूटर किस ने इजाद किया वू डिवेल्प दी फर्स्ट एलेक्ट्रोनिक केम्प्यूटर तो प्रैंट्स जल्दी से कमेंट्स बॉक्स में आए और मुझे मेरे क्वेस्चन का आंसर दें देखते हैं कि आप कितने इंटेलिजेंट हैं तो प्रैंट्स उमीद करता हूं कि आपको आज की मेरी ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी अगर आपको मेरी ये वीडियो प झाल झाल झाल